पदमावती आखिर 25 जन्वरी को हूगी रिलीज जी हाँ दोस्तों बड़े इंतजार के बाद आखिरकार पदमावती 25 जन्वरी को रिलीज हो सकती है सिंस अ बोर्ड ने कुछ बदलाव करने की सिफारिश के आधार पर फिल्म को रिलीज करने की इजाज़त दी है पहली सिफारिश की फिल्म का नाम पत्मावती की जगह पत्मावत किया जाए, जैसा की फिल्म के निर्देशक संजै लीला भनसाली ने इसे कालपनिक बताया है दूसरी सिफारिश यह की, गाना घूमर में बदलाव किया जाए क्यूंकि यह वास्तविक रूप से राजिस्थान का पारंपरिक गीत हैं तीसरी सिफारिश डिस्क्लेमर में भी काफी बदलाव किया जाए उप्रोक बदलाव के साथ साथ शोटे बड़े और कई तरह के बदलाव की सिफारिश की गई है उद्धर राजपूत करणी सेना का फिल्म के रिलीज होने को लेकर विरोध जारी है ऐसा कहा गया है कि यदी फिल्म रिलीज हुई तो हुने वाले उप्तरव के लिए केंदर सरकार और सेंसा बोर्ड जिम्मेदार होगा अपपा, रे मामले में यह देखना दिल्चस्प होगा कि आखिर जीत किसकी होगी क्यूंकि इस साल राजिस्थान और मध्य प्रदेश के चुनाव है और ऐसे में केंदर सरकार के साथ साथ राजियों की सरकारे खत्रा मोल लेना कितना उचित समझती है